हेलो दोस्तों आप सभी का मेरे यूटूब चैनल में स्वागत है तो जैसा कि आप देख पार हैं ये मारोती सुजुकी की सैलेरियो है 2008 का मोडल है पेट्रोल का रहा है तो इसका मैं आज डैसबोट खोलने जा रहा हूँ डैसबोट क्यों खोलने जा रहा हूँ क्योंकि इसका इबाबॉरेटर कोयल यानि कुलिंग कोयल लिकेज हो चुका है इस वज़े से मैं इसका डैसबोट खोलने जा रहा हूँ साथ तो आप को मिल जाएगा जैसे आपका कॉनसी मॉडल है तो je वीडियो के दिस्क्रिपम्स में जाएंगे तो उसका लिंक दिया हुआ रहेगा। तो वहां जाकर कि आप देख सकते हैं आपका जो मॉडल है वह स्ड़ेक करके आप देख सकते है वीडियो है। तो चलो फिर मैं इसका dashboard खोलना इस्टार्ट कर रहा हूँ जैसे कि देख पार है अभी गारी चालू है और तो सबसे पहले मैं battery की wire निकालने जा रहा हूँ उसके बाद आगेब का processing आपको दिखाऊंगा तो चलो फिर मैं dashboard खोलने के लिए स्टार्ट करने जा रहा हूँ तो जैसा कि देख पार है मैं battery की wire निकाल चुका हूँ और मैं dashboard खोलने के लिए स्टार्ट कर चुका हूँ तो जैसा कि देख पार है सबसे पहले यह वाला मेरे को निकालना पड़ेगा इसमें दू साइट के लिए मैं निकाल दिया हूँ इस साइट का तो चार्ज के लिए का उसके बाद यह वाला बॉक्स निकाल देंगे तो बैटर रहेंगा नहीं भी निकाला देंगे तो कोई प्रॉलम निँजीए सको ति को निकालने के लिए सबसे फिलें यह खुलना पड़ेगा आपको इसमें इसको इसी ही रहन देता हूँ या फिर खोलके और यह वाला पट्टी जो दिया है साइड में एंगल दिया है दोनु साइड का खोलना पड़ेगा इसमें भी बारे नमबर दिया है इसमें भी दिया है यह वाली पट्टी में तो यह बारे नमबर खोलके फिर में गेरबॉक्स को पल्टी मारता हूं पल्टी मार के वा और इस साइट का दोनों खुल लिया हूँ, खुल के इसको इदर फिक्स कर दिया हूँ, उसके बाद रहता कि देट पार है, यहां दस नंबर दिया है, यह कुलना पड़ेगा, इसके बाद यहां दस नंबर दिया है, यहां दस नंबर दिया है, यहां दस नंबर दिया है, यहा तो किट यहते सारे सोपिक जो देख रहे हैं ए siamo Here A A यह वाला सोपिट जोक फीज बाक्स में रहताए है mentre सब सोपिट खूलना पड़े को इसके बाद एक अर्फिंगपा दिया है कोई आचन नहां दे अपने गुठाट में इसके में साइड में दू बारा नंबर दिया है लुआ कि यह और लुआ देला है अपने यह सब खुल चुका और इस साइड का दोनू बारा नंबर खुलना पड़ेंगा और इस साइट का दोनूब्स को निखना पड़ेगा आपको 12 नमबर दिया हो रहते हैं तो ये सब बाकी में खुलता हूं उसके बाद के बाद ये केबल होना पड़ेगा आपको एटर का और डायक्शन का और आॉटसाइट का तीनों का केबल निखालना पड़ेगा तो चलो फ सेंसर की सोकेट रिजिस्टेन की सोकेट उसके बाद यह वाला आर्थिंग का यह एरबेक की सोकेट वह बाहर से 12 नंबर सब मैं खोल दिया हूं जैसा कि देख पार हैं खुल चुका हैं दोनों के दोनों 12 नंबर और यहां का एक सोकेट खुलना पड़ा मेरे को उसके बाद बाली सब खुलज चुका है मेरा मेरा घयसा कि देख पार हैं अबफीडassbaud नहीं रही है हील नहीं है लेकिन निकल निकलेगा नहीं क्यों ही निकलेगा क्यून मैं आ आपको आंदर देखा देता हूं क्या खुलना बाकि है अभी अबने Kो जैसा कि देख पार है आप ये वाली बारे नमबर आपको खोलना पड़ेगा ये और ये जो बारे नमबर ये पट्टी ये वाली खोलेंगे तो भी चलेगा ये वाली खोलना पड़ेगा इसको उल्टा साइट दिया हुआ रहता है यहां बारे नमबर ये पट्टी जो दिया वानियो रहे हिस विशे से यह व्ला दिया है自ह खोलने के बाद ही खुलेगा और यह वाला केबल दोनों निकाल में लगा रहा है वाल ले लिए आउ मैं तो चलो फिर मैं इसको निकालता हूँ फिर अगे आपको दिखाता हूँ कैसा कहे मैं है खोलने के बाद अब अपना dashboard पूरा बाहर आ जाएगा तो चलो फिर मैं इसको पल्टी मारता हूँ पल्टी मार के बाहर लेके दिखाता हूँ climate control unit तो बाद में निकलेगा पहले dashboard अपना निकलेगा फिर climate control unit निकलेगा तो चलो फिर मैं इसको पल्टी मारता हूँ पल्टी मार के फिर अगे आपको दिखाता हूँ बाहर से अभी मेरे को कुछ खोलने की जरूरत नहीं है तो चलो फिर मैं पल्टी मारता हूँ फिर आगे आपको दिखाता हूँ फाइनली जैसा के देख पार हैं, डेजबोर्ड अपना पलती मार दिया हूं मैं, अब रही ये मेरा प्लैमेट कंट्रोल इनीट, जो क्या आप देख पार हैं, ये वाला 10 नंबर, एक यहां रहेगी 10 नंबर, उसके बाद, इस साइट तो नहीं दिख रहा है, एक यहां है, और यहां है, चार दिया है अंदर से टोटल, और इसका फिल्टर देख पार हैं, कितना कचरा हो गया है, जैसा के देख पार है, फूल गान पड़ा हुआ है, तो चलो फिर ये सब मैं खोलता हूं, और बाहर से अपने हीटर का पाईप, कुलिंग वाइल का जॉइंट, वो सब ख का खुलता हूं, तो चलो फिर खोलने लग जाते हैं, फिर आगे आपको दिखाता हूं, जैसा के देख पार है, मैं फाइनली अंदर का चारो दो नट, दो बोल्ट खोल चुका हूं, तो अभी भी जैसा देख पार है, हील रहा है, बट बाहर नहीं आ रहे है, क्यूं नहीं और heater का और cooling coil के पास का, expansion wall के पास का joint निकाला नहीं, इसके वेसे निकल नहीं रहा है, तो चलो फिर मैं बाहर लेके जाता हूँ आपको, वो सब खोल के दिखाता हूँ, चलो फिर बाहर चलते हैं अपन, जैसा कि देख पार है, ये expansion wall के पास का joint खोल दिया हूँ मैं, और ये heater का pipe खोला नहीं होँ अभी, ये खीचेंगे, खिलीप निकाल दिया हूँ और खीचेंगे निकल जाएगा, ये भी खीचेंगे निकल गया, और यहां रहती है एक 10 नंबर, ये वाली, जो कि मैं खोल दिया हूँ, तो इसके वेसे climate control अंदर चला गया, यानि बाहर चला गया ग भाहर निकल चुका, तो चलो, फिर मैं इसको बाहर ले लेता हूँ, फिर आग्या आपको दिखाता हूँ, जैसा के देख पार है, बाहर ले चुका हूँ, इसको मै, देख पार है, किस टाइप से दीख रहा है, इसका filter आप देख रहे है, प्यर्वा चोक हो चुका है, और य अग्गे आपको दिखाता हूँ तो जैसा कि देख पार है मैं लगबग इसका तीनी स्कुरू रहता है यह वाली पट्टे में आप देखेंगे अग्य है कि देख लेंगे एक बार तीन चार स्कुरू दिया नाख तो मैं तीन आप खोल दिया हूँ और उसके बाद यह वाली लोक रहती है यह वाली लोक को खोलने का इसके बाद यह इसको बाहर साइट की चिचेंगा निकल जाएगा जैसा कि देख पार है, निकल चुका, तो इसको मैं अलग कर देता हूं, साइड में रख देता हूं, उसके बाद, इह वाला परासर निकलना पड़ेगा, फिर कुलिंग को निकलने बाद, तो चलो फिले यह वाली बोडी में निकाल देता हूँ, फिर आगे आपको दिखाता हूँ, देख पार है, बोडी अलग हो चुकिए है यह वाली, इसके बाद यह दो इस्कूरू रहे गाए है, यह इस्कूरू और एकी स्कूरू खुलने के बाद यह निकल जाएगा, तो मैं देख पार है, यह वाला निकाल देता हूँ, फिर आगे आपको दीखाता हूँ, ऑप मेरे को व्यू वाला पॉप्संन को देता हूँ, यह दो दीख रहे है, यह वाला साइट का खूले में फिलिक को बिल्म पार निकल जाएगा, जह दो दो मां खोलका हूँ, इसके बाद ब यह कटाएंगे इसली बाहर आ जाएगा जैसा के देख पार है बाहर आ चुका कुलिंग वैल को नया वाला कुलिंग वैल का सब्सक्राइब में आपको पड़ाइज दिखा देता हूं कितने का है कि देख पार हैं थोड़ा इदर दिखने ही रहा है 210 रुपो का है में आपको रिखाता हूं तो देख पार हैं भी एक्सवेंशन वाल के साथ दिया है अपने को सेम है और इजनल है दिल्कुल तो चलो फिर में इसको फेटिंग करता हूं फेटिंग करके आगे आपको दिखाता हूं सबसे पहले आप ए सेंसर जो है कुलिंग को यहां हो रहता है यह सेंसर का पूजिशन यहां है तो इसमें भी डाल देना आप मैं तो कुलिंग में इफेक्ट मतलब प्रॉलम होगा चल्दी ट्रीप मार सकता है या फिर नहीं ट्रीप मारेगा तो इसको जैसे वही पोजिशन में लगा दिया हूं यह रही सेंसर चलो फिर मैं अगे अंदर फिटिंग करता हूं फिर अगे आपको दिखाता हूं तो जैसा के देख पार जुनी वाली क्वैल इधर है और नहीं वाली फिट हो चुकी है तो फिर आगे मैं इसका यह कवर के फिर अगे आपको दिखाता हूं अब मेरे को हीटर कोई डालने की ज़रूरत है तो लोग जो फिक्स करके रखता है इसको तो अब यह वाली बोडी मेरे को डालना प्रेगा इसमें लॉग करना प्रेगा तो बोडी को लॉग करके फिर आतके त हो चुक Vors हो जजऑ आखांध के देख पर पर तरीके से फिट हो चुका, इसका फिल्टर आप देख लिए एक बार, देख पार है कितना घान से बाड़ा हुआ है, तो चलो मैं इसके साफ करके, फिटिंग करके, फिर गारी में ले आकर करके, फिटिंग प्रोसेशन में लेके जाता हूं, तो चलो फिर आगे अपना काम म लग जाते हैं, तो फाइनली जैसा कि देख पार है, क्लामेट कंट्रोल उनिट बेट चुकी अपना, अब फिटिंग हो चुकी है अंदर का, सिर्फ बाहर से मेरो को फिटिंग करना बाकी है, फिल्टर भी मैंने किलीन कर दिया, जैसा कि आप देख पार है, पूरा प्रोपर फिट हो चुका है, तो चलो फिर मैं बाहर भी आपको दिखा लेता हूँ, फिटिंग करके, तो चलो फिर बाहर लेके जाता हूँ आपको, तो जैसा कि देख पार है, एक्स्पेंशन वाल, फिटर का पाईप, और वो जो रही दस नंबर, वो जो दिख रहा है, वो वाला, त फिट हो चुका, तो चलो फिर मैं अंदर आपको लेके जाता हूँ, अंदर भी दिखा दिता हूँ, तो जैसा कि बाहर दिखा है, मैंने बाहर से सब फिट हो गी है, अंदर से भी अपना सब फिट हो चुका है, तो चलो फिर मैं आपको डैस बोड अंदर डाल करके, फिर आपको दिखाता हूं तो हेलो दोस्तों जैसा कि देख पार है फैनली सब गियर बॉक्स हो गए रहे सब पट्टी हो गए रहे सब बैठा चुका हूं मैं अधियर कोलम जेख पार है सब टाइट हो गया है वो एक डायरेक्शन फ्लैप हीटर फ्लैप का केबल दोनू भी लग चुकी है ज़िए इधर की जो सित्ती सारी सौकिट खोला ता सब लग चुकी है जिसा कि अब देख पार हैं बाहर कभी बाहर से भी दोनू बारा नंबर भी लग चुका है और बाकी यह सब छोटा मोटा काम है इस टाइट का भी सब सौकिट हो गएरे लग चुका है देख पार है तो इस टाइट का भी बारा नंबर फिटिंग हो चुका है तो बाकी सब फाइनल फिटिंग करके फिर मैं आगे आपको दिखाता हूं तो चलो तो चलो फिर मैं इसको अब गैस चार्जिंग प्रोसेस में लेके जा रहा हूं गैस चार्जिंग करता हूं फिर अग्गे आपको दिखाता हूं तो चलो फिर अब देख पा रहा है और लो मैंने लगा दिया है और इसको वेक्म लगा देता हूं दस मिनिट के लिए बस हुआ, चलो फिर दस मिनिट बाद हम फिर मिलते हैं, तो फैनली आप देख पार है, अपना वेक्यूम कंप्लीट हो गया, और यहाँ के देख पार है, इस मैं ओईल मार देता हूँ, वेक्यूम कंप्लेट हो जाएगा, तो ओईल आटोमेटिकली यहाँ यह आप यह वाला वाल खोलिंगे, तो चले जाएगा, इसमें गयास चार्ज कर देता हूँ, 300 ग राम गयास मारूं भैस में, तो चलो चलो अंदर गाड़ी चालू करते हूँ, तो दोस्तों जैसा के देख पार है, फैनली मैं गाड़ी के अंदर आ चुका हूँ, और अपनी गाड़ी अभी चालू है, और ऐसी मैंने चालू रखा हूँ, जैसा के देख पार हैं, गाड़ी चालू है, एसी चालू है, कुलिंग टेंपरेचर देख लीजे आप, 6.7, 6.6 पे आ चुका है, 6.5 और बिट ड्रोफ हो रहा है, 6.3, 6.1, 6 पे आ चुका कुलिंग टेंपरेचर, 5.9 पे अभी भी ड्रोफ हो रहा है, जैसा के आप देख पार हैं, तो चलो, मैं जब तक, इसका बाकी सिस्टम जैसा के देख पार है, प्रोफर चल्ड है, एर डाइरेक्शन भी प्रोफर चल्ड है, लोड स्पीड भी प्रोफर चल्ड है, तो चलो, फिर मैं इसको हीटिंग पे ले लेता हूँ, और हीटिंग टेंपरेचर देखता हूँ, बर रहा है क्या नहीं, जैसा के देख पार हीटिंग टेंपरेचर बर रहा है, AC चालू है फिर भी heating temperature बर रहे और बरना ही चाहिए अगर AC चालू पर heating temperature आपका अगर नहीं आ रहा है तो आप समझ जाईए कि आपका heater coil में कुछ न कुछ तो fault है heater coil proper तरीके से काम नहीं कर रहे है जैसा कि देख पर 38 पर आ चुका है कोई-कोई भाईयों का कहना है कि AC चालू करेंगे अगर आप चालू रखेंगे और heater चालू रखेंगे तो heating temperature नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा यानि उसके कहने के हिसाब से कि पहले जो air जो आ रही अपने पास ब्लोड में से तो cooling coil में जाएगा पहले ठंडा होगा ठंडा होकर के फिर गरम होगा गरम होकर के मतलब cooling coil में ठंडी होगी हवा फिर गरम होगी तो ठंडी और गर्मी दोनों mix होके आएगा तो उतना heating temperature एफेक्ट नहीं कड़ेगा हाँ ऐसा भी system दिया हुआ रहता है कोई-कोई गाड़ी में दिया हुआ है इसा system बट वो गाड़ी में आपको heater चालू कड़ेंगे तो heater ही AC बंज रखना पड़ेगा लेकिन बट ये वाली latest car में जो है ऐसा system नहीं दिया हुआ रहता है इसका heater का flap अलग रहता है और cooling का flap अलग रहता है जैसा के देख पा रहे है 62 पे आ चुका है AC चालू है देख पा रहे है 62, 63 अब भी बर रहे है इसका सभी system प्रोपर चल रहे है तो चलो तो मैं इसको cooling पे रहे लेता हूँ जैसा के मैंने आपको दिखाया dashboard खोल के पुरा खोल के fitting करके कैसे कैसे खुलता है क्या क्या खुलना पर रहे है तो मैंने सब processing आपको बताया तो अगर ये गारी आपके ये model की गारी है तो ये वीडियो तो आपके लिए ठीक है लेकिन बट अगर दूसरी model है जैसा 2014 का model है यही गारी तो आप इस वीडियो के description में जाईएगा description में जाने के बाद वहाँ आपको link दिया हुआ रहेगा 2014 या जितनी भी model हो sellerio का उस वीडियो को जाकर के आप देख सकते हैं आपका जो भी model हो अगर मैं वीडियो बनाया हुआ हूँ तो बना हुआ है अगर 2012 का तो description में जाईएगा वहाँ आपको मिल जाएगा तो जैसा के मैंने आपको दिखाया जैसा फोल फिटिंग करके तो आप मेरे चैनल में अगर नहीं हो तो प्लीज लाइक, कॉमेंट, सस्क्राइब अगर करेंगे न तो मुझे next वीडियो जो बनाऊंगा न तो खुषी-खुषी से मुझे बेहत खुषी होगी और खुषी-खुषी से वीडियो बनाऊंगा तो चीजों को और भी अच्छी तरीके से explain करूंगा तो आपको अच्छी तरीके से समझाने के लिए यह सब जो कर रहा हूँ ना तो सिर्फ आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ ताकि आप चीजे समझ जाओ तो आप जब समझ जाएंगे ना आपके पस अगर कोई गाड़ी है कोई भी गाड़ी हो तो उसके वो गाड़ी का आपको 50% knowledge तो कम से कम चाहिए अगर 50% knowledge नहीं है तो आपको पता ही होगा तो इस वज़े से मैं आपके सामने लाड़ा हूँ के चीजों को आपको समझ में आए ताकि जब आप समझ जाएंगे ना तो आपके साथ कोई चलो अगरे नहीं कर सकता है तो चलो फिर जब तक के लिए बाई-बाई आर मेरे चैनल में आप नए हो तो प्लीज लाइक, कोमेंट, सस्क्राइब करें ताकि सस्क्राइब, लाइक, कोमेंट करेंगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो जो बनाऊंगा तो अच्छी तरीके से एक्स्प्लेन करने की कोशिश करूँगा और खुसी-खुसी से बनाऊंगा वीडियो तो चलो फिर जब तक के बाई बाई टेक कियर अल्ला हाफीज